पहले नारा चलता था अच्छे दिन आएंगे। मोदी जी कहते थे कांग्रेस मुक्त भारत, याद है? याद है ना? आजकल भाषणों में कांग्रेस मुक्त भारत नहीं कह रहे। क्या हो गया मोदी जी? आप तो कह रहे थे कांग्रेस मुक्त होगी, वो राजस्थान में मुक्त हुई, गायब हुई कांग्रेस, मध्य प्रदेश में गायब हुई, छत्तीसगढ़ में गायब हुई, कर्नाटक में गायब हुई, गुजरात में गायब हुई नहीं। और आजकल नया नारा चला है, माताएं बहनें आपने सुना होगा, चौकीदार। ये देखिए, जहां भी आप जाएं, किसी भी चौराहे पे चले जाइए, gwalior के किसी भी गांव में, किसी भी चौराहे में चले जाइए, कहिए चौकीदार, धड़ाक से जवाब आता है चौकीदार। अब ये हुआ कैसे? ये 5 साल में लोग कहते थे, पहले कहते थे, आपको याद होगा, ये हमारे प्रेस वाले जो मित्र हैं, पहले कहते थे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बना है, 10-15 साल प्रधानमंत्री बनेगा, यही कहते थे। आजकल यही आके कहते हैं भैया नरेंद्र मोदी चुनाव हार गया, यही कह रहे हैं। क्या हुआ? इतना भरोसा हिंदुस्तान ने नरेंद्र मोदी में किया, उनके शब्दों में किया। 15 लाख रुपए बैंक अकाउंट में डालूंगा, 2 करोड़ युवाओं को रोजगार दूंगा, किसानों को कर्जा माफ करके दिखाऊंगा, किसानों को सही दाम दूंगा। भाइयों और बहनों, क्या हुआ? क्या हुआ इन वायदों का? आजकल नरेंद्र मोदी जी अपने भाषणों में ना रोजगार की बात करते हैं, ना किसानों की बात करते हैं, ना 15 लाख की बात करते हैं, ना भ्रष्टाचार की बात करते हैं। अजीब सी बात है। और एक नया फैशन निकला है, आपने देखा होगा नरेंद्र मोदी के भाषणों में दो आईने लगते हैं ऐसे, एक इस साइड एक इस साइड, टेलीप्रॉम्प्टर। 56 इंच की छाती वाला प्रधानमंत्री टेलीप्रॉम्प्टर पढ़ के ऐसे ऐसे भाषण देता है आजकल।
मगर उस भाषण में आपको ना बेरोजगारी की बात, gwalior जो पहले इंडस्ट्रियल सेंटर होता था, इंडस्ट्रियल सेंटर होता था, फैक्ट्रियां लगी रही, फैक्ट्रियां चलती थी gwalior में, युवाओं को रोजगार मिलता था, उसके बारे में बीजेपी ने, नरेंद्र मोदी ने क्या किया? देश के सामने चुनौती है भाइयों और बहनों, देश के सामने चुनौती है। नरेंद्र मोदी ने सही बात उठाई थी, 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने की बात जो कही थी वो सही कही थी। और जब वो प्रधानमंत्री बने, हम विपक्ष में थे, मैंने भी कहा हां शायद नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के युवाओं के लिए कुछ कर डालेंगे। Make in India, startup India, sit down India, नारे लगे। 12 बजे रात को जीएसटी, नोटबंदी, क्या हुआ? 45 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज। 27,000 युवा 24 घंटे में रोजगार खोते हैं। Make in India, startup India, Modi ji धज्जियां उड़ा दी आपने इंडिया की। सारे दुकानदारों को नष्ट किया, जो इस देश की रीढ़ की हड्डी है, जिससे पूरी दुनिया डरती है। छोटे बिजनेस वाले, दुकानदार, मिडिल साइज बिजनेस वाले अपना खून पसीना देते हैं, जो चाइना का मुकाबला कर सकते हैं और आने वाले समय में नरेंद्र मोदी जी करेंगे, उन पर आपने कुल्हाड़ी मारी। एक नहीं, 2-3 कुल्हाड़ियां मारी। पहले 8 बजे रात को, 8 बजे रात को कहते हैं भाई और बहनों मुझे 500 रुपए का, 1000 रुपए का नोट अच्छा नहीं लगा, अब मैं इसको रद्द करने जा रहा हूं। मतलब इतनी भी समझ नहीं, प्रधानमंत्री को इतनी भी समझ नहीं कि नोटबंदी से हिंदुस्तान का नुकसान होगा। जिंदगी बर्बाद कर दी लाखों करोड़ों लोगों की, पूरा का पूरा पैसा सिस्टम से निकाल दिया। उसके बाद गब्बर सिंह टैक्स, 5 अलग अलग टैक्स, 28% टैक्स, हर महीने फॉर्म भरो, 10-15 फॉर्म भरो, उधर पीछे से टैक्स वाले आते हैं, रिश्वत मांगते हैं।
किस प्रकार का मेक इन इंडिया, किस प्रकार का स्टैंड अप इंडिया, क्या कर दिया आपने नरेंद्र मोदी जी? फायदा किसको हुआ? सीधी सी बात है, 30,000 करोड़ रुपए अनिल अंबानी की जेब में राफेल घोटाले में, 45,000 करोड़ रुपए, मेरे आंकड़े नहीं है, सरकार के आंकड़े हैं। 45,000 करोड़ रुपए हिंदुस्तान के बैंक का पैसा अनिल अंबानी को, 35,000 करोड़ रुपए नीरव मोदी, 35,000 करोड़ रुपए मेहुल चौकसी, 10,000 करोड़ रुपए विजय माल्या। जाने से पहले विजय माल्या, जाने से पहले अरुण जेटली से पार्लियामेंट हाउस में मिलता है। 10,000 करोड़ रुपए ले गया, मगर जाने से पहले अरुण जेटली से मिलता है। अरुण जेटली कहते हैं हां मिला मुझसे। अरुण जेटली की बेटी के बैंक अकाउंट में मेहुल चौकसी ने पैसा डाला, रिकॉर्ड है, साफ है, पूरा देश जानता है। लाखों करोड़ रुपए इन 15 लोगों का जेटली जी ने, मोदी जी ने मिलकर माफ किया। किसान पूछता है, हमसे पूछता है, राहुल जी बताइए, ये 35,000 करोड़ रुपए लेकर कर्जा भाग गया, ये मौज कर रहा है, ये जेल में नहीं है, मगर मध्य प्रदेश का किसान 20,000 रुपए बैंक से लेता है, वापस नहीं देता है, उसे मोदी जी जेल में डाल देते हैं। कैसा न्याय है, कैसा हिंदुस्तान है? युवा बेरोजगार, किसान आत्महत्या करता है, और नरेंद्र मोदी दिन भर मन की बात, मन की बात, मन की बात करते रहते हैं। क्या मिला हिंदुस्तान को? यहां देखिए, यहां 10 दिन के अंदर कमलनाथ जी ने कर्जा माफ किया। उससे पहले बीजेपी के लोगों ने कहा था पैसा कहां से आएगा। शिवराज चौहान जी कहते हैं कि कर्जा माफ नहीं हुआ। वो अपना सेलफोन दिखाना कमलनाथ जी, वो सेलफोन दिखाना जो आपने मुझे आज दिखाया, जिस पे उनका नाम लिखा है कर्जा माफ वालों का। कमलनाथ जी ने सेलफोन दिखाया मुझे। कमलनाथ जी नाम जरा पढ़िए, जरा नाम पढ़िए, किसका कर्जा माफ हुआ जरा नाम पढ़िए।
शिवराज सिंह के भाई रोहित सिंह चौहान और सगे चाचा के बेटा रोहित सिंह चौहान और सगे चाचा के बेटा निरंजन सिंह का हुआ कर्जा माफ, और शिवराज सिंह कहते हैं कुछ नहीं।
अब ये मतलब कैसी बात कर रहे हैं?
सरकार के स्टैटिस्टिक्स में, रिकॉर्ड में लिखा है कि उनके भाई का कर्जा माफ हुआ। और अगर कमलनाथ जी शायद अगर वो चाहें, आप इसकी फोटोकॉपी उनको भेज दीजिए। उन्होंने अप्लाई किया कर्जा माफ करवाने के लिए, उनके भाई ने अप्लाई किया और हमने माफ किया। और शिवराज चौहान जी कहते हैं किसी का कर्जा माफ नहीं हुआ। शिवराज चौहान जी, आपके भाई का कर्जा माफ हुआ है, इतना तो झूठ मत बोलिए। अच्छा कमलनाथ जी, व्यापम के बारे में भी कुछ कीजिए, व्यापम के बारे में भी कुछ कीजिए।